दोस्तों बात की जाए तो लोग अक्सर मेरे से ही बात पूछते हैं कि आखिर sony के laptop यहाँ क्यों नहीं आते, यानी कि sony का vaio डिवीजन तो यहाँ पे जिंदा है और vaio सीरीज में जो laptops अभी आपको देखने को मिलते हैं ना, वो यहाँ पे sony की तरफ से नहीं है। एग्जैक्टली उन्होंने जापान के एक इन्वेस्टमेंट फर्म को vaio का जो ब्रांड नेम है वो लाइसेंस कर दिया था 2014 में, और 2014 में जो sony VAIO ये मार्केट से क्विट हो गई थी। अब इसके आखिर पीछे का रीजन क्या है, sony VAIO के जो मार्केट में laptops होते हुए देखने को क्यों नहीं मिलते, काफी इंटरेस्टिंग सवाल है। और क्यों फेल हो गई sony laptop के बिजनेस में, इस बारे में आज इस वीडियो के अंदर बात करते हैं। पसंद आए लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहले मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि sony देखा तो कोई नया खिलाड़ी नहीं था पीसी laptop या मार्केट के अंदर। यहां पे 18 साल से लोग पीसी डिवीजन के अंदर थे और vaio डिवीजन 18 साल से जिंदा था जब इन्होंने यहां मार्केट से क्विट किया। और देखा जाए तो क्वाइट सक्सेसफुल भी थे, यानी कि क्विट करने से पहले 2013 का जो आखिरी क्वार्टर था वहां पे इनका मार्केट शेयर 1.9% और 1.5 मिलियन पीसी hardware की इन्होंने सेल्स करी थी। एक ठीक ठाक नंबर आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन आखिर sony के साथ ऐसी दिक्कतें क्या हुई, ये एक सबसे बड़ा सवाल है। देखो, इस सवाल को जानने के लिए आपको ये जानना पड़ेगा कि 2013-14 sony के इतिहास का काफी बुरा एक साल था। वो इतना बुरा साल था जहां पे काफी सारे इकोनॉमिक चैलेंजेस यहां पे sony जैसी कंपनी फेस कर रही थी और कंपनी को हैवी लॉसेस हो रहे थे काफी सारी जगह। और उस समय sony कंपनी ने डिसाइड किया कि जितने भी मेजोरिटी चीजें वो हम बंद करते हैं, ज्यादा नंबर ऑफ चीजें नहीं करते, सिर्फ लिमिटेड करते हैं, लेकिन जो करेंगे वो अच्छे से करेंगे। ये डिसीजन यहां पे sony ने लिया था और इस डिसीजन का इंपैक्ट यहां पे पड़ा था। जितने भी नॉन प्रॉफिटेबल चीजें थी, यानी कंपनी में कोई भी ब्रांच डिवीजन यहां ज्यादा पैसा नहीं बना रही, उन सबको यहां पे बंद करो, लोगों को निकालो और सिर्फ उन्हीं चीजों पर फोकस करो जो यहां पे पैसा बना रहा है। और ये चीज यहां पे sony ने 2014 में करी थी और इसका इंपैक्ट sony पर यह पड़ा कि उसके बाद से लेके अभी तक sony एकदम से प्रीमियम मार्केट के अंदर आ गई है। sony के सारे प्रोडक्ट एकदम से प्रीमियम आते हैं, आपको मार्केट के अंदर देखने को मिलते हैं। यहां तक की बात करें तो sony के प्रोडक्ट में आपको काफी अच्छी क्वालिटी देखने को मिलती है। लेकिन ऐसे ही क्वालिटी sony के vaio laptop में भी थी। क्या आप लोगों को मालूम है कि sony के vaio laptop क्यों जाने जाते थे? स्लीक होते थे, स्टाइलिश होते थे, देखने में अच्छे लगते थे। यहां तक कि मैं आपको ये भी बता सकता हूं कि जब स्टीव जॉब्स ने पहली बार मैकबुक एयर को इंट्रोड्यूस किया था ना, तो उसको उन्होंने कंपेयर किया था sony के vaio laptop से, क्योंकि उस जमाने में sony का vaio laptop windows की दुनिया में सबसे पतला और हल्का laptop हुआ करता था, जब हल्के और पतले laptop का जमाना था भी नहीं। और ये पता चलता है कि कितना ज्यादा वो आगे थे, यहां तक कि उनके डिवाइसेस में इनोवेशन होता था, डिजाइनिंग होती थी, लुक्स आपको देखने को मिलता था। इन सब पे sony VAIO खेलती थी। लेकिन इसकी प्रॉब्लम पता है क्या थी कि जो यहाँ पे डिफरेंशिएटिंग फैक्टर यहाँ पे जो क्रिएट कर रहे थे वो उसके आउटर लुक डिजाइन के अंदर कर रहे थे। अंदर जो मसाला होता है वो तो सेम ही रहता है ना, मतलब कि इंटेल का प्रोसेसर होगा, वही हार्ड ड्राइव होगी, वही एसएसडी होगी, वही रैम होगी, वही windows होगा, इसके अलावा तो कोई चीज नहीं है। और इन सब के चक्कर में काफी ज्यादा एक्सपेंसिव होते थे sony VAIO के laptop.
ये एक चीज थी। हालांकि देखने में डिजाइन लुक्स पे ये लोग खेलते थे, लेकिन कीमतें ज्यादा होती थी। मतलब कीमतों में मैंने एक ऐसी चीज देखी है जहां पे एक कंपनी तीस हजार रुपए में कोई laptop ले आती थी ना, वहां पे sony VAIO का laptop सिमिलर स्पेसिफिकेशन के साथ चालीस से पचास हजार का देखने को मिलता था। और ये एक चीज थी sony VAIO के laptop के साथ, क्योंकि sony VAIO अपने डिजाइन, अपने ब्रांड नेम के कारण बिक रहा था, लेकिन महंगा होने के कारण उन्हें ज्यादा नंबर ऑफ क्वांटिटीज बेचने में भी यहाँ पे दिक्कत आ रही थी और इसीलिए यहाँ पे इनकी जो सेल्स थी वो ज्यादा तेजी से स्काई रॉकेट नहीं हो रही थी। इवन बात की जाए अगर हम 2012 और 13 की, उस जमाने में PC market एकदम से डिक्लाइन करने लग गया था और जो दूसरा मार्केट तेजी से ऊपर जाने लग गया था ना 2012, 13 या 14 के अंदर, वो था यहाँ पे स्मार्टफोन वाला मार्केट। और उस जमाने में sony को लगता है कि क्यों ना हम मोबाइल फोन मार्केट में थोड़ा ज्यादा फोकस करें, बड़ी चीज लग रही है, और थोड़ा बैक साइड रख देते vaio वाले को, क्योंकि डेफिनेटली sony VAIO अच्छे laptop बना रहा था, लेकिन मार्केट में कंपटीशन भी था, बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनीज थी। एचपी आपको देखने को मिलती थी, यहाँ पे लेनोवो थी, यहाँ पे डेल आपको देखने को मिलती थी। ये सब अपना अच्छा अच्छा काम यहाँ पे कर रहे थे और पूरी कोशिश कर रहे थे कि कैसे एक laptop मार्केट में जिंदा रह जाए। लेकिन sony को लगता है क्यों ना हम एक्सपीरिया वाले मोबाइल पे ज़्यादा फोकस करते हैं, इसमें कुछ इनोवेशन लाते हैं, नई नई चीज़ों को डेवलप करते हैं और लोगों को एक प्रीमियम प्रोडक्ट बना कर देते हैं। तो डेफिनेटली sony का जो एक विजन था वो यहाँ पे एक laptop से जाके एक मोबाइल फ़ोन के ऊपर चला गया और मोबाइल फ़ोन डिवीजन में वो आगे बढ़ने लगे, लेकिन उसकी कहानी बिल्कुल ही अलग हो जाती है। लेकिन वहीं अगर हम वापस से sony के vaio laptop में, तो उसके laptops देखा जाए तो ठीक ठाक होते थे, क्वालिटी अच्छी देखने को मिलती थी, लेकिन कंपटीशन वाले भी बहुत ही इसे रैंप अप कर रहे थे। यानी कि बिजनेस साइड के अंदर जो कि सबसे बड़ा कस्टमर्स होता है आज के समय में laptops का, वहां पे लोग एक rough and tough durable laptop चाहते हैं जहां पे उन्हें ज्यादा से ज्यादा वैल्यू मिले। डिजाइन वाला जो फैक्टर होता है वो वहां से खत्म हो चुका है। डिजाइन वाला फैक्टर होम यूजर्स के लिए, जो घर में जो लोग काम करते हैं उनके लिए काफी एक इंपॉर्टेंट चीज रहती है। इसलिए जितने भी बिजनेस लोग थे वो काफी सारे लोग यहाँ पे लेनोवो के थिंकपैड के ऊपर जाते हैं, एचपी के एलिट बुक के ऊपर जाते हैं, डेल के लैटिट्यूड सीरीज को यहाँ पे प्रेफर करते हैं। ये एक चीज रहती है इधर बिजनेस साइड के अंदर। और हाँ, ऑब्वियसली एप्पल का मैकबुक भी रहता है। और जो होम यूजर रहते हैं वो अगर windows laptop ले रहे हैं तो वो भी देखना चाहते हैं कि अलग अलग चीजें क्या है, और काफी सारे लोग मैकबुक के ऊपर जाते हैं प्रीमियम सेगमेंट के अंदर। और यही एक वजह थी कि जहां पे जो मार्केट था जो sony के हाथ से जा रहा था, काफी बड़ी बड़ी कंपनियां डेल, एचपी, लेनोवो जैसी उसकी तरफ से मार्केट खा रही थी windows का, और एप्पल भी अपने मैकबुक ला ला के मार्केट को खत्म करते हुए जा रहा था। तो sony के लिए vaio डिवीजन जिंदा रखने का कोई सेंस था नहीं। हालांकि वो जिंदा रख सकते थे, वो अगर काफी सारी चीजें तैयार करते और अच्छे क्वालिटी के laptops निकालते तो चीजें मार्केट में दोबारा से काफी अच्छे तरीके से हो जाती। लेकिन खैर उन्होंने इस चीज को यहाँ पे बंद किया। vaio का जो लाइसेंस था वो उन्होंने बेच दिया एक जापान की इन्वेस्टमेंट फर्म को। और अभी अगर मार्केट में अगर आपको vaio laptop देखने को मिलता है, ये आपको sony का देखने को नहीं मिलता। ये एक अलग ही कंपनी जो बस vaio का जो ठप्पा होता है ना, लोगो होता है ना, वो लगा के आपको यहाँ पे दे रही है। That's it, इसके अलावा कोई भी चीज नहीं है।
हालांकि देखा तो sony ने इसके अलावा काफी अच्छे तरीके से काम किया, यानी कि उन्होंने laptop पीसी बनाना छोड़ दिया vaio के अंदर, लेकिन दूसरे hardware काफी अच्छे स्ट्रॉन्ग बनाए। जैसे की बात करें प्ले स्टेशन 5 काफी अच्छा hardware बनाया, sony के जो कैमरास आते हैं वो काफी अच्छा hardware है। यहां तक की बात करें तो sony ने मोबाइल फोन के बिजनेस में काम किया और एक्सपीरिया देखा जाए तो अभी काफी लंबे समय के बाद यहाँ पे प्रॉफिटेबल हुआ है, क्योंकि सिंपल सा रीजन है, वो यहाँ पे नीश ऑडियंस के लिए मोबाइल फोन्स बना रहा है। जैसे कि बात करें फोटोग्राफर, वीडियोग्राफर्स, उन लोगों के लिए मोबाइल फोन बना रहा है और यूरोप वगैरह ऐसी कंट्रीज में बेच रहा है फोन जहां उसे लगता है कि यहाँ पे उनका फोन बिक सकता है। यही एक चीज है आज के समय में sony के साथ। तो कुल मिला के बात किया तो sony एक ऐसी कंपनी यहाँ पे बन चुका है जो सिर्फ लिमिटेड खेलती है, लेकिन जहां खेलती है वो अच्छा खेलती है और वहां पे उसे प्रॉफिटेबल होने का पसंद होता है। चाहे वो टीवी बिजनेस बात कर ले, प्ले स्टेशन वाला बिजनेस या उनका गेमिंग डिवीजन या कैमरास की बात कर ले या मोबाइल फोन के बारे में बात कर ले, लंबा गेम यहाँ पे sony खेल रही है। ये एक चीज़ है sony के साथ। लेकिन फिर भी मेरे को ऐसा लगता है कि आने वाले समय में sony को अपने खुद के laptops निकालने चाहिए, क्योंकि laptop वाला मार्केट भी धीरे धीरे गर्म हुआ है। काफ़ी सारी नई नई कंपनीज जब laptop मार्केट में एंटर कर रही है तो शायद sony के लिए काफ़ी अच्छा समय है कि दोबारा से laptop मार्केट में आ जाए। चलो हो सकता है vaio उन्होंने यहाँ पे बंद कर दिया, लेकिन ये भी तो हो सकता है कि sony अपने खुद के ब्रांड के साथ अपने खुद के laptop निकाल ले। ये चीज़ भी तो यहाँ पॉसिबल हो सकती है। देखते हैं आने वाले टाइम में क्या रहता है। अगर कोई भी ऐसी चीज़ इन्फॉर्मेशन या न्यूज़ अगर आएगी तो डेफिनेटली आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी यहाँ पे। और वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.